Good morning everyone. So friends, देख लेते हैं आज की tips हैं क्या, ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को पूरा ही देखिएगा, तभी पता चलेगा कि वीडियो में है क्या। नंबर वन, स्वादिष्ट सलाद। स्वादिष्ट सलाद बनाते समय अलग अलग प्रकार के तरह के सब्जियों और फलों का उपयोग करें, जैसे कि टमाटर, ककड़ी और खीरा। नंबर टू, दूध उत्पादों का सही तरीके से दूध और दूध से बने उत्पादों का सही तरीके से प्रयोग करें ताकि खाना और मिठाई अधिक स्वादिष्ट बने। नंबर थ्री, अच्छे से खाना चबाना। खाना खाते समय अच्छे से चबाने से आपके खाने का स्वाद बेहतर होता है और भोजन को आसानी से पचाने में मदद मिलती है। नंबर फोर, रोटी बनाते समय आटा गूंथने से पहले उसमें थोड़ा सा तेल डालें, इससे रोटी नरम और स्वादिष्ट बनेगी। फ्रेंड्स, जब भी हम रोटी बना रहे हों तो आप आटा गूंथते समय आप ऑयल का भी, हल्का ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं और घी का भी यूज़ कर सकते हैं। उससे क्या आपकी रोटी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट भी बनती है और मुलायम भी बनती है। नंबर फाइव, पनीर टिक्का। पनीर को आ, मैं मैरिनेट करने के लिए दही, मसाले और नींबू का रस मिलाएं और उसे फ्राई पैन में सेक कर पकाएं। नंबर सिक्स, पकौड़ों को अच्छे से तलने के लिए तेल को पूरी गर्माहट पर गर्म करें और फिर धीरे धीरे तलें। नंबर सेवन, सब्जियों को छोटे टुकड़ों में काटें। सब्जियों को छोटे टुकड़ों में काटने से उनकी उन्हें तेज़ी से पकाने में मदद और मदद मिलेगी और वे जल्दी बन जाएंगे। जैसे कि हम कोई भी सब्ज़ी काट रहे हैं, यदि हम उसको छोटा छोटा काटेंगे तो वो जितना छोटा कटेगी उतना ही जल्दी पकेगी भी। नंबर एट, तवा या फ्राई पैन का उपयोग। तवा या फ्राई पैन से खाना पकाने से कम तेल का उपयोग होता है और खाना स्वादिष्ट और सेहतमंद बनता है। फ्रेंड्स, जब हम कम ऑयल का यूज करेंगे तो वो खाना सेहतमंद होएगा ही, इसलिए फ्राई पैन जो होता है उसका यदि हम यूज करते हैं तो उसमें ऑयल भी कम लगता है और खाना भी स्वादिष्ट बनता है। नंबर नाइन, खाने का सही समय। खाने का समय ध्यान से चुनें और न तेज़ी से खाने का प्रयास करें ताकि आप अपने भोजन का सही रूप से आनंद ले सकें। नंबर टेन, अंडा। अंडे पकाने के लिए मीडियम आंच पर पकाएं, अत्यधिक उच्च आंच पर नहीं पकाएं। सो फ्रेंड्स, जब भी हम अंडा पका रहे हैं तो उसको मीडियम मतलब कि गैस पर या आंच पर पकाएं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से वो पकते हैं। नंबर इलेवन, चावल को तड़का। तड़का देते समय कुछ जीरा, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर का उपयोग करें जो चावल को स्वादिष्ट और ख़ास बना सकता है। नंबर ट्वेल्व, पुलाव पुलाव बनाते समय विभिन्न सब्जियों का उपयोग करें, जैसे कि गाजर, मटर, शिमला मिर्च, ताकि यह स्वादिष्ट और पौष्टिक हो। फ्रेंड्स, जब भी हम पुलाव बना रहे हैं तो आप बहुत सारी सब्जियों का यूज़ कर सकते हैं, गाजर, मटर, शिमला मिर्च और बीन्स भी डाल सकते हैं। ये बहुत सारी ऐसी सब्जियां हैं जो हमारी हेल्थ के लिए ठीक ही रहती हैं, इसलिए पुलाव भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और वो हेल्थी होता है। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बस मेरी यहीं तक की थी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.